अपने जीवन को बेहतर बनाना चाहते हैं। जीवन बदलने वाली टॉप 15 लाइफ चेंजिंग बुक्स की हमारी सूची देखें जो प्रैक्टिकल एडवाइस देती हैं, पर्सनल ग्रोथ को प्रेरित करती हैं और ह्यूमन एक्सपीरियंस में इंसाइट्स प्रदान करती। लाइफ में ग्रो करने के लिए कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिन पर ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए हमें काम करना चाहिए। इन क्षेत्रों में आगे बढ़ने के लिए कुछ किताबें हैं जो हमारी मदद कर सकती है। इस आर्टिकल में हम कुल फाइव एरियाज के बारे में बात करेंगे और उन 15 किताबों के बारे में बात करेंगे जो इन क्षेत्रों में हमें आगे बढ़ने में मदद करेगी। Mind makeup menu, life changing books, जीवन बदलने वाली 15 किताबें, top 15 life changing books. May 12, 2023 by H. Rathore. अपने जीवन को बेहतर बनाना चाहते हैं। जीवन बदलने वाली टॉप 15 लाइफ चेंजिंग बुक्स की हमारी सूची देखें जो प्रैक्टिकल एडवाइस देती हैं, पर्सनल ग्रोथ को प्रेरित करती हैं और ह्यूमन एक्सपीरियंस में इंसाइट्स प्रदान करती हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। जो हमारी मदद कर सकती है। इस आर्टिकल में हम कुल फाइव एरियाज के बारे में बात करेंगे और उन 15 किताबों के बारे में बात करेंगे जो इन क्षेत्रों में हमें आगे बढ़ने में मदद करेगी। आप आगे आने वाले टाइम में कहाँ पहुँचने वाले हैं ये डिपेंड करता है कि आपके दोस्त कौन कौन हैं और आप कौन कौन सी किताबें पढ़ते हैं। जब से हम होश संभालते हैं तब से ही हमें किताबें पढ़ने की सलाह दी जाती है, लेकिन यह निश्चित करना जरूरी है कि हमें कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए। लाइफ में आगे बढ़ने के लिए और सफल होने के लिए जिन पाँच क्षेत्रों के बारे में हम बात कर रहे हैं उनकी सूची इस प्रकार है। लाइफ में या बिजनेस में आगे बढ़ने के लिए इन पाँच क्षेत्रों में इंप्रूव करना बहुत जरूरी है। अगर आप इन पाँचों एरियाज में डेवलप करना चाहते हैं तो वह कौन कौन सी बुक्स है जो आपके लिए लाइफ चेंजिंग बुक्स साबित हो सकती है, इसके बारे में हम आगे जानते हैं। आप अभी चाहे किसी भी फील्ड में काम कर रहे हो, आपको कभी भी किसी से भी बातचीत करना पड़ता ही है। अगर आप एक टीचर हैं तो आपको अपने स्टूडेंट्स के साथ बातचीत करनी है। अगर आप एक डॉक्टर हैं तो अपने पेशेंट के साथ बातचीत करनी है। अगर आप एक लॉयर हैं तो अपने क्लाइंट के साथ बातचीत करनी है और यदि आप एक बिजनेसमैन हैं तो आपको अपने कस्टमर्स के साथ बातचीत करनी होती है लाइफ में आप जहाँ भी हो वहाँ पर। कार्नेगी के सिद्धांत इस विचार पर आधारित हैं कि लोग मुख्य रूप से अपने स्वार्थ से प्रेरित होते हैं और इसे समझकर हम अधिक इफेक्टिव कम्युनिकेटर और प्रभावित करने वाले बन सकते हैं। इस पुस्तक में लोगों को अपने जैसा बनाने, आलोचनाओं और शिकायतों से निपटने और दूसरों को अपनी बात मनवाने के टिप्स दिए गए हैं।
कार्नेगी की राइटिंग स्टाइल आकर्षक और समझने में आसान है, जो इसे अपने communication and relationship building skills में सुधार करने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए एक टाइमलेस और वैल्यूएबल रिसोर्स बनाती है। पुस्तक में बातचीत में दूसरों को शामिल करने, तालमेल बनाने और एक स्थायी छाप बनाने के लिए टेक्निक्स एंड स्ट्रैटेजीज की एक वाइड रेंज प्रदान करती है। पुस्तक को सामाजिक समारोहों से लेकर नौकरी के साक्षात्कारों तक विभिन्न प्रकार की स्थितियों में रीडर्स को अधिक आत्मविश्वास और इफेक्टिव कम्युनिकेटर बनने में मदद करने के लिए डिजाइन किया गया है। लॉन्डेस की लेखन शैली आकर्षक और आसान है, अनुसरण करने के लिए, अपने संचार कौशल में सुधार करने और मजबूत संबंध बनाने की चाहत रखने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए इसे एक उपयोगी संसाधन बनाना। पुस्तक को तीन खंडों में बांटा गया है: भावनात्मक, उपन्यास और यादगार, जो सफल टेड वार्ता के तीन प्रमुख तत्वों का प्रतिनिधित्व करते हैं। पुस्तक में गैलो दर्शकों को आकर्षित करने, कहानियां सुनाने, हास्य का उपयोग करने और शक्तिशाली संदेश देने के लिए टिप्स एंड स्ट्रैटेजीज की एक वाइड रेंज सीरीज प्रदान करता है। वह प्रभावी संचार के पीछे तंत्रिका विज्ञान में इनसाइट शेयर करता है और अधिकतम प्रभाव के लिए एक वार्ता को कैसे तैयार किया जाए, इस पर प्रैक्टिकल एडवाइस प्रदान करता है। पुस्तक को पाठकों को अधिक इफेक्टिव स्पीकर बनने में मदद करने और किसी भी सेटिंग में एक कंपेलिंग मैसेज देने के लिए आवश्यक कौशल विकसित करने में मदद करने के लिए डिजाइन किया गया है। गैलो की लेखन शैली आकर्षक और व्यवहारिक है, जो इसे अपने बोलने के कौशल में सुधार करने और अपने दर्शकों पर स्थायी प्रभाव डालने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए उपयोगी संसाधन बनाती है। अगर आप पैसों के बारे में स्टडी करना चाहते हैं और उसके मनोविज्ञान को समझना चाहते हैं तो थ्री कमाल की किताबें हैं जिनको आपको स्टडी करना चाहिए। The psychology of money, Morgan Housel. The psychology of money, Morgan Housel द्वारा लिखित और 2020 में प्रकाशित एक पुस्तक है। ये पुस्तक मनोविज्ञान और धन के बीच के जटिल संबंधों की पड़ताल करती है और यह बताती है कि पैसे के प्रति हमारा दृष्टिकोण और व्यवहार हमारे फाइनेंशियल वेलबीइंग को कैसे प्रभावित कर सकता है। हाउसल का तर्क है कि पैसा एक शक्तिशाली उपकरण है जो हमें अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद कर सकता है। ये कई लोगों के लिए तनाव और चिंता का स्रोत भी है। यदि आप लाइफ में खुशियों को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको यहाँ बताई जा रही इन तीन किताबों को स्टडी जरूर करना चाहिए। Mind makeup menu, life changing books, जीवन बदलने वाली 15 किताबें, top 15 life changing books, May 12, 2023 by H Rathore. अपने जीवन को बेहतर बनाना चाहते हैं? जीवन बदलने वाली टॉप 15 लाइफ चेंजिंग बुक्स की हमारी सूची देखें जो प्रैक्टिकल एडवाइस देती हैं, पर्सनल ग्रोथ को प्रेरित करती हैं और ह्यूमन एक्सपीरियंस में इंसाइट्स प्रदान करती हैं।
लाइफ में ग्रो करने के लिए कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिन पर ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए हमें काम करना चाहिए। इन क्षेत्रों में आगे बढ़ने के लिए कुछ किताबें हैं जो हमारी मदद कर सकती है। इस आर्टिकल में हम कुल फाइव एरियाज के बारे में बात करेंगे और उन 15 किताबों के बारे में बात करेंगे जो इन क्षेत्रों में हमें आगे बढ़ने में मदद करेगी। आप आगे आने वाले टाइम में कहाँ पहुँचने वाले हैं ये डिपेंड करता है कि आपके दोस्त कौन कौन हैं और आप कौन कौन सी किताबें पढ़ते हैं। जब से हम होश संभालते हैं तब से ही हमें किताबें पढ़ने की सलाह दी जाती है, लेकिन यह निश्चित करना जरूरी है कि हमें कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए। लाइफ में आगे बढ़ने के लिए और सफल होने के लिए जिन पाँच क्षेत्रों के बारे में हम बात कर रहे हैं उनकी सूची इस प्रकार है। Communication, money, mindset, happiness, habits, contents hide. 115 set of life changing books. 2 1 Vartalap communication. 2.1 How to Win Friends and Influence People, Dale Carnegie. 2.2 How to Talk to Anyone, Leil Lowndes. 2.3 Talk Like a TED, Carmen Gallo. 3 2 Paisa, Money. 3.1 The Psychology of Money, Morgan Housel. 3.2 Rich Dad Poor Dad, Robert T. Kiyosaki. 3.3 The Richest Man in Babylon, George S. Clason. 4.3 Mansikta, Mindset. 4.1 The Almanac of Naval Ravikant, Naval Ravikant. 4.2 Think and Grow Rich, Napoleon Hill. 4.3 My Experiments with Truth, M. K. Gandhi. 5.4 Khushiyan, Happiness. 5.1 Ikigai, Francis Miralles and Hector Garcia. 5.25 Love Languages, Gary Chapman. 5.3 The Subtle Art of Not Giving AFCK, Mark Manson. 6.5 Aadatein, Habits. 6.1 Atomic Habits, James Clear. 6.27 Habits of Highly Effective People, Stephen R. Covey. 6.3 Bhagavad Gita. 7 Conclusion. 15 Set of Life Changing Books. Life में या बिजनेस में आगे बढ़ने के लिए इन पाँच क्षेत्रों में इंप्रूव करना बहुत जरूरी है। अगर आप इन पाँचों एरियाज में डेवलप करना चाहते हैं तो वह कौन कौन सी बुक्स है जो आपके लिए लाइफ चेंजिंग बुक्स साबित हो सकती है, इसके बारे में हम आगे जानते हैं। वन वार्तालाप कम्युनिकेशन। आप अभी चाहे किसी भी फील्ड में काम कर रहे हो, आपको कभी भी किसी से भी बातचीत करना पड़ता ही है। अगर आप एक टीचर हैं तो आपको अपने स्टूडेंट्स के साथ बातचीत करनी है। अगर आप एक डॉक्टर हैं तो अपने पेशेंट के साथ बातचीत करनी है। अगर आप एक लॉयर हैं तो अपने क्लाइंट के साथ बातचीत करनी है और यदि आप एक बिजनेसमैन हैं तो आपको अपने कस्टमर्स के साथ बातचीत करनी होती है। लाइफ में आप जहाँ भी हो वहाँ पर कम्युनिकेशन बहुत जरूरी है।
How to win friends and influence people, Dale Carnegie. Dale Carnegie द्वारा लिखित how to win friends and influence people एक सेल्फ हेल्प बुक है, जो पहली बार 1936 में प्रकाशित हुई थी। तब से यह म्यूचुअल स्किल के क्षेत्र में एक क्लासिक बन गई है और दुनिया भर में इसकी लाखों प्रतियाँ बिक चुकी हैं। ये किताब इस बारे में प्रैक्टिकल एडवाइस देती है कि लोगों के साथ इस तरह कैसे बातचीत करें जिससे आपको दोस्त बनाने, दूसरों को प्रभावित करने और अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद मिले। Life changing books. How to win friends and influence people. Carnegie के सिद्धांत इस विचार पर आधारित हैं कि लोग मुख्य रूप से अपने स्वार्थ से प्रेरित होते हैं, और इसे समझकर हम अधिक इफेक्टिव कम्युनिकेटर और प्रभावित करने वाले बन सकते हैं। इस पुस्तक में लोगों को अपने जैसा बनाने, आलोचनाओं और शिकायतों से निपटने और दूसरों को अपनी बात मनवाने के टिप्स दिए गए हैं। कार्नेगी की राइटिंग स्टाइल आकर्षक और समझने में आसान है, जो इसे अपने communication and relationship building skills में सुधार करने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए एक टाइमलेस और वैल्यूएबल रिसोर्स बनाती है। How to talk to anyone, Leil Lowndes. How to talk to anyone एक सेल्फ हेल्प पुस्तक है जिसे लेल लाउंड्स ने लिखा है और इसे पहली बार 1999 में प्रकाशित किया गया था। ये पुस्तक प्रैक्टिकल एडवाइस देती है कि आप अपने कम्युनिकेशन स्किल को कैसे सुधारें और आप जिस किसी से भी मिले उस पर सकारात्मक प्रभाव डालें। लॉन्डेस का दृष्टिकोण इस विचार पर आधारित है कि इफेक्टिव कम्युनिकेशन व्यक्तिगत और व्यावसायिक दोनों स्थितियों में सफलता की कुंजी है। Life changing books. How to talk to anyone. पुस्तक में बातचीत में दूसरों को शामिल करने, तालमेल बनाने और एक स्थायी छाप बनाने के लिए टेक्निक्स एंड स्ट्रैटेजीज की एक वाइड रेंज प्रदान करती है। पुस्तक को सामाजिक समारोहों से लेकर नौकरी के साक्षात्कारों तक विभिन्न प्रकार की स्थितियों में रीडर्स को अधिक आत्मविश्वास और इफेक्टिव कम्युनिकेटर बनने में मदद करने के लिए डिजाइन किया गया है। लॉन्डेस की लेखन शैली आकर्षक और आसान है, अनुसरण करने के लिए, अपने संचार कौशल में सुधार करने और मजबूत संबंध बनाने की चाहत रखने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए इसे एक उपयोगी संसाधन बनाना। Talk like a TED, Carmine Gallo. Talk like TED, Carmine Gallo द्वारा लिखित एक सेल्फ हेल्प पुस्तक है और पहली बार 2014 में प्रकाशित हुई थी। ये पुस्तक कुछ सबसे सफल टेड वक्ताओं द्वारा उपयोग की जाने वाली तकनीकों के आधार पर प्रभावी सार्वजनिक बोलने के लिए एक मार्गदर्शिका है। टेड प्रौद्योगिकी, मनोरंजन, डिजाइन एक गैर लाभकारी संगठन है जो विभिन्न विषयों पर छोटी, शक्तिशाली वार्ताओं की विशेषता वाले सम्मेलनों का आयोजन करता है। पुस्तक को तीन खंडों में बांटा गया है: भावनात्मक, उपन्यास और यादगार, जो सफल टेड वार्ता के तीन प्रमुख तत्वों का प्रतिनिधित्व करते हैं।
पुस्तक में गैलो दर्शकों को आकर्षित करने, कहानियाँ सुनाने, हास्य का उपयोग करने और शक्तिशाली संदेश देने के लिए टिप्स एंड स्ट्रैटेजीज की एक वाइड रेंज सीरीज़ प्रदान करता है। वह प्रभावी संचार के पीछे तंत्रिका विज्ञान में इंसाइट शेयर करता है और अधिकतम प्रभाव के लिए एक वार्ता को कैसे तैयार किया जाए, इस पर प्रैक्टिकल एडवाइस प्रदान करता है। Life changing books, talk like a TED पुस्तक को पाठकों को अधिक इफ़ेक्टिव स्पीकर बनने में मदद करने और किसी भी सेटिंग में एक कंपेलिंग मैसेज देने के लिए आवश्यक कौशल विकसित करने में मदद करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। गैलो की लेखन शैली आकर्षक और व्यवहारिक है, जो इसे अपने बोलने के कौशल में सुधार करने और अपने दर्शकों पर स्थायी प्रभाव डालने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए उपयोगी संसाधन बनाती है। टू पैसा, मनी। अगर आप पैसों के बारे में स्टडी करना चाहते हैं और उसके मनोविज्ञान को समझना चाहते हैं तो थ्री कमाल की किताबें हैं जिनको आपको स्टडी करना चाहिए। The psychology of money, Morgan Housel. The psychology of money, Morgan Housel द्वारा लिखित और 2020 में प्रकाशित एक पुस्तक है। ये पुस्तक मनोविज्ञान और धन के बीच के जटिल संबंधों की पड़ताल करती है और यह बताती है कि पैसे के प्रति हमारा दृष्टिकोण और व्यवहार हमारे फाइनेंशियल वेलबींग को कैसे प्रभावित कर सकता है। हाउसल का तर्क है कि पैसा एक शक्तिशाली उपकरण है जो हमें अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद कर सकता है। ये कई लोगों के लिए तनाव और चिंता का स्रोत भी है। पुस्तक में वह cognitive biases and emotional triggers की जाँच करता है जो अक्सर लोगों को इरेशनल फाइनेंशियल डिसीजंस लेने के लिए प्रेरित करता है, और वह इन पूर्वाग्रहों को दूर करने और पैसे के साथ स्वस्थ संबंध बनाने के बारे में व्यवहारिक सलाह प्रदान करता है। पुस्तक में वित्तीय सफलता में भाग्य की भूमिका, धैर्य और दीर्घकालिक सोच के महत्व और सादगी और मितव्ययिता के मूल्य जैसे विषयों को शामिल किया गया है। Life changing books, the psychology of money. Housel की लेखन शैली आकर्षक और सुलभ है, जो किसी भी व्यक्ति के लिए अपनी फाइनेंशियल लिटरेसी में सुधार करने और बेहतर धन निर्णय लेने के लिए एक मूल्यवान संसाधन बनाती है। चाहे आप नौसिखिए हों या एक अनुभवी निवेशक, the psychology of money insights and strategies प्रदान करता है जो आपको अपने फाइनेंशियल गोल्स को प्राप्त करने और अधिक सुरक्षित भविष्य बनाने में मदद कर सकती है। Rich Dad Poor Dad, Robert T Kiyosaki. Rich Dad Poor Dad, Robert T Kiyosaki द्वारा लिखित और पहली बार 1997 में प्रकाशित एक पर्सनल फाइनेंस पुस्तक है। ये पुस्तक लेखक की दो पिता उसके असली पिता के साथ बड़े होने की व्यक्तिगत कहानी को प्रस्तुत करके मनी एंड फाइनेंशियल लिटरेसी की ट्रेडिशनल नोशंस को चुनौती देती है। जो एक शिक्षित लेकिन आर्थिक रूप से संघर्षरत सरकारी कर्मचारी था, और उसके सबसे अच्छे दोस्त के पिता, जो एक सफल उद्यमी और निवेशक थे। कियोसाकी ने दोनों पुरुषों से सीखे गए पाठों को शेयर किया और फाइनेंशियल फ्रीडम प्राप्त करने और धन का निर्माण करने के बारे में प्रैक्टिकल एडवाइस दी। पुस्तक में फाइनेंशियल एजुकेशन के महत्व, संपत्ति और देनदारियों के बीच अंतर, और अचल संपत्ति और अन्य आय सृजन संपत्ति में निवेश के मूल्य जैसे विषयों को शामिल किया गया है।
Life changing books. Rich Dad Poor Dad. Kiyosaki की लेखन शैली एंगेजिंग एंड इंटरैक्टिव है, जो पुस्तक को फाइनेंशियल नॉलेज के सभी स्तरों के पाठकों के लिए सुलभ बनाती है। Rich Dad Poor Dad personal finance style में एक क्लासिक बन गया है और इसने दुनिया भर के लाखों पाठकों को अपने वित्त पर नियंत्रण रखने और अपने और अपने परिवार के लिए बेहतर फाइनेंशियल भविष्य बनाने के लिए प्रेरित किया है। The Richest Man in Babylon, George S. Clason. The Richest Man in Babylon, George S. Clason द्वारा लिखित और पहली बार 1926 में प्रकाशित एक पर्सनल फाइनेंस बुक है। पुस्तक प्राचीन बेबीलोन में स्थापित पैराबल्स की एक श्रृंखला प्रस्तुत करती है और फाइनेंशियल सक्सेस प्राप्त करने और धन का निर्माण करने के बारे में व्यवहारिक सलाह देती है। दृष्टांतों में ऐसे पात्र हैं जो वित्तीय चुनौतियों जैसे कर्ज, अधिक खर्च और वित्तीय शिक्षा की कमी से जूझते हैं। पुस्तक में बचत के महत्व, चक्रवृद्धि ब्याज की शक्ति और आय सृजन करने वाली संपत्तियों में निवेश के मूल्य जैसे विषयों को शामिल किया गया है। सबक एक सरल और सुलभ तरीके से प्रस्तुत किए जाते हैं जिन्हें आधुनिक समय की वित्तीय चुनौतियों पर लागू किया जा सकता है। क्लेसन की लेखन शैली आकर्षक और मनोरंजक है, जो पुस्तक को सभी उम्र के पाठकों के लिए एक प्लेजेंट रीडिंग बनाती है। Life changing books. The Richest Man in Babylon. The Richest Man in Babylon personal finance style में एक क्लासिक बन गया है और इसने पाठकों की पीढ़ियों को अपने वित्त पर नियंत्रण रखने और अपने और अपने परिवारों के लिए बेहतर फाइनेंशियल फ्यूचर बनाने के लिए प्रेरित किया है। थ्री मानसिकता, माइंडसेट। अगर लाइफ में आपको सही तरीके से अपना माइंडसेट करना है तो इन तीन किताबों का अध्ययन ज़रूर करें। The Almanack of Naval Ravikant, Naval Ravikant. The Almanack of Naval Ravikant उद्यमी, निवेशक और विचारक नवल रविकांत के ज्ञान और अंतर्दृष्टि का एक संग्रह है। पुस्तक धन, खुशी, रिश्ते और व्यक्तिगत विकास सहित विषयों की एक विस्तृत श्रृंखला पर उनके विचारों का संकलन है। रविकांत जीवन और सफलता पर अपने अनूठे दृष्टिकोण के लिए जाने जाते हैं और उनके विचारों ने दुनिया भर के कई एंटरप्रेन्योर्स एंड इन्वेस्टर्स को प्रेरित किया है। पुस्तक में ग्रोथ माइंडसेट विकसित करने के महत्व, धन पर खुशी खोजने का मूल्य और एक सरल और जानबूझकर जीवन जीने की शक्ति जैसे विषयों को शामिल किया गया है। पुस्तक में धन का निर्माण करने, अपने आप में निवेश करने और एक पूर्ण और सार्थक जीवन बनाने के बारे में व्यवहारिक सलाह भी शामिल है। रविकांत की लेखन शैली स्पष्ट और संक्षिप्त है, जो पुस्तक को ज्ञान के सभी स्तरों के पाठकों के लिए एक आसान और मनोरंजक पठन बनाती है। Life changing books. The Almanack of Naval Ravikant. The Almanack of Naval Ravikant एक सफल उद्यमी और निवेशक की मानसिकता और रणनीतियों में अंतर्दृष्टि प्राप्त करने और अधिक पूर्ण और इरादतन जीवन जीने का तरीका जानने के लिए एक मूल्य Think and Grow Rich, Napoleon Hill द्वारा लिखित और पहली बार 1937 में प्रकाशित एक personal development and self help book है। ये पुस्तक हिल के सफल लोगों के अध्ययन और धन और सफलता प्राप्त करने के लिए उनकी रणनीतियों पर आधारित है। हिल ने एंड्रू कार्नेगी, हेनरी फोर्ड और थॉमस एडिसन सहित सैकड़ों सफल व्यवसायियों का साक्षात्कार लिया, ताकि पाठकों के लिए एक प्रैक्टिकल गाइड में सफलता के उनके रहस्यों से अवगत किया जा सके। पुस्तक में सकारात्मक सोच की शक्ति, लक्ष्य निर्धारण का महत्व और सफलता प्राप्त करने में दृढ़ता और दृढ़ संकल्प की भूमिका जैसे विषयों को शामिल किया गया है। पुस्तक में इच्छा, विश्वास, विशेष ज्ञान और संगठित योजना शामिल है। हिल की लेखन शैली स्पष्ट और संक्षिप्त है, जो पुस्तक को ज्ञान के सभी स्तरों के पाठकों के लिए सुलभ बनाती है। थिंक एंड ग्रो रिच ने दुनिया भर के लाखों पाठकों को अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने और अपने सपनों को साकार करने के लिए प्रेरित किया है। चाहे आप एक उद्यमी हो, एक व्यवसायी हो, या बस अपने जीवन को बेहतर बनाने की तलाश में हो, थिंक एंड ग्रो रिच सफलता प्राप्त करने और एक पूर्ण जीवन जीने के लिए valuable insights and practical strategies प्रदान करता है। My Experiments with Truth, M. K. Gandhi. सत्य के साथ मेरे प्रयोग, मोहनदास के। गांधी द्वारा लिखित एक आत्मकथा है, जिसे महात्मा गांधी के नाम से भी जाना जाता है, जो स्वतंत्रता के लिए भारत के संघर्ष के सबसे प्रमुख नेताओं में से एक है। पुस्तक मूल रूप से गुजराती में लिखी गई थी और बाद में इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया गया। ये पुस्तक गुजरात में गांधी के बचपन से लेकर दक्षिण अफ्रीका और भारत में उनकी राजनीतिक सक्रियता तक के जीवन को कवर करती है। ये पुस्तक एक पारंपरिक आत्मकथा नहीं है, बल्कि अ सीरीज ऑफ एसेस है जो गांधी की पर्सनल एंड स्पिरिचुअल जर्नी का वर्णन करती है। पुस्तक में शाकाहार के साथ उनके प्रयोग, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में उनकी भागीदारी और अहिंसक प्रतिरोध के उनके दर्शन, जिसे उन्होंने सत्याग्रह कहा था, जैसे विषयों को शामिल किया गया है। गांधी की लेखन शैली सरल और सीधी है, जो पुस्तक को ज्ञान के सभी स्तरों के पाठकों के लिए सुलभ बनाती है। Life changing books, My Experiments with Truth. सत्य के साथ मेरे प्रयोग, आधुनिक इतिहास के सबसे महत्वपूर्ण आंकड़ों में से एक के जीवन और शिक्षाओं के बारे में जानने में रुचि रखने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए एक मूल्यवान संसाधन है। पुस्तक गांधी की व्यक्तिगत मान्यताओं और उनके राजनीतिक दर्शन के विकास के साथ साथ सामाजिक न्याय, मानवाधिकारों और अहिंसा की शक्ति पर उनके विचारों की अंतर्दृष्टि प्रदान करती है। फोर खुशियाँ, हैप्पीनेस। यदि आप लाइफ में खुशियों को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको यहाँ बताई जा रही इन तीन किताबों। ओकिनावा के जापानी द्वीप के निवासियों के साथ साक्षात्कार पर चित्रण, जहाँ लोग अपनी लंबी उम्र और जीवन की गुणवत्ता के लिए जाने जाते हैं, लेखक व्यवहारिक सलाह और अभ्यास प्रदान करते हैं ताकि पाठकों को अपनी स्वयं की इकिगाई खोजने और इसे अपने दैनिक दिनचर्या में शामिल करने में मदद मिल सके। पुस्तक ने एक ऐसे दर्शन के सुलभ और एप्लाइड रिसर्च के लिए व्यापक लोकप्रियता हासिल की है जिसमें जीवन को बदलने की क्षमता है।
गैरी चैपमन द्वारा लिखित और पहली बार 1992 में प्रकाशित एक सेल्फ हेल्प बुक है। पुस्तक एक सिद्धांत प्रस्तुत करती है कि पाँच मौलिक प्रेम भाषाएँ हैं। चैपमन का तर्क है कि लोगों में एक या दो प्राथमिक प्रेम भाषाएँ होती हैं, और एक सफल रिश्ते के लिए अपने साथी की प्रेम भाषा को समझना और बोलना आवश्यक है। पूरी पुस्तक में, चैपमन पाठकों को अपनी और अपने साथी की प्रेम भाषा की पहचान करने में मदद करने के लिए व्यवहारिक सलाह और वास्तविक जीवन के उदाहरण प्रदान करता है, साथ ही प्रत्येक भाषा में प्रेम को प्रभावी ढंग से कम्युनिकेट करने के सुझाव भी देता है। पुस्तक एक बेस्ट सेलर और अपने रिश्तों को सुधारने की मांग करने वाले जोड़ों के साथ साथ अपनी भावनात्मक जरूरतों और वरीयताओं को समझने की मांग करने वाले व्यक्तियों के लिए एक पॉपुलर रिसोर्स बन गई है। आप अपनी आदतों से ही अपना भविष्य बनाते हैं, इसलिए हमेशा अच्छी आदतें बनाइए। गुड हैबिट्स डेवलप करने के लिए यहाँ बताई जा रही किताबों को ज़रूर पढ़ना चाहिए। स्पष्ट तर्क देते हैं कि व्यवहार में छोटे इंक्रीमेंटल चेंज या एटॉमिक हैबिट्स का समय के साथ एक पावरफुल क्यूमुलेटिव इफ़ेक्ट हो सकता है, जिससे महत्वपूर्ण व्यक्तिगत विकास और सुधार हो सकता है। पुस्तक आदतों के मनोविज्ञान को समझने के लिए एक स्पष्ट रूपरेखा प्रदान करती है, जिसमें संकेतों, लालसाओं और पुरस्कारों की भूमिका शामिल है, और स्थायी परिवर्तन को लागू करने के लिए ठोस कदम प्रदान करती है। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस YouTube channel Rich Vaanee को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने परिवार मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करिए। भविष्य में आप और किस टॉपिक पर वीडियो देखना सुनना चाहते हैं उसके लिए कमेंट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.